Hii Guys, स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel पे। दोस्तों आज की इस video में मैं बात करने वाला हूं End Screen के बारे में। सबसे पहले आज की इस video में मैं बात करूंगा कि End Screen होता क्या है, इससे फायदा क्या है और इससे नुकसान क्या है। साथ में हम बात करेंगे कि End Screen को आप अपनी video में कैसे यूज कर सकते हो। video को आप एंड तक जरूर देखना। video अगर पसंद आए तो video को Like करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी Subscribe कर देना, क्योंकि मैं यहाँ पर इसी तरह का YouTube से रिलेटेड वीडियो लेकर आता हूँ। तो सीधा चलते हैं अपनी video की तरफ। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं End Screen होता क्या है। जब भी आप कोई भी YouTube videos देखते हो वहां पे आपको लास्ट में कुछ वीडियोज आ जाते हैं आपके स्क्रीन पर। video तो चल रहा है लेकिन वहां पे आपको कुछ इस तरीके से आ जाते हैं स्क्रीन पे, जिस पे अगर आप क्लिक करते हो तो वहां पे उस video को क्लिक करके देख सकते हो। कुछ आपको सब्सक्राइबर्स के भी मिलते हैं, वहां पे चैनल का लोगो दिखता है, उस लोगो पे क्लिक करते हो तो वहां पे सब्सक्राइब करने का ऑप्शन आ जाता है। उसे ही हम End Screen बोलते हैं, जो कि video के एंड में लगाया जाता है, video के अंत में लगाया जाता है। अगर 6 मिनट का video है तो अगर आप उसको लास्ट तक देखोगे तो वहां पे आपको End Screen देखने को मिल जाएगा। तो अभी आप समझ गए होंगे कि End Screen होता क्या है। अब मैं बात करने वाला हूं कि End Screen लगाने से आपको फायदा क्या मिलता है और नुकसान क्या होता है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं फायदा के बारे में। End Screen लगाने से सबसे जो बड़ी फायदा होती है वो होती है अपने ऑडियंस को इंगेज करना। किस टाइप से इंगेज करना, तो आपके अपने ऑडियंस को एक video से किसी और वीडियो पर भेजने के लिए, और वहां से आपको views भी मिलते हैं और वहां से आपके चैनल पे Subscriber भी गेन होते हैं। अब देखो, सबसे पहले तो मैंने बताया कि End Screen होता क्या है। तो video को जो एंड में आपको देखोगे या इस video के भी आप एंड में देखोगे तो वहां पे आपको कुछ वीडियोज मिलेंगे और वहां पे मेरे चैनल का लोगो मिलेगा। वीडियोज पर क्लिक करोगे तो मेरा जो दूसरा video है वो प्ले हो जाएगा और उसको आप देखोगे। और यदि आप मेरे चैनल के लोगो पे क्लिक करोगे तो यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो वहां पे आपको रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन मिलेगा, आप वहां से सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो देखो, सबसे बड़ी जो फायदा होती है यहाँ पे, मान लो कि जिस टॉपिक पे आप वीडियोज बना रहे हो, यदि उस टॉपिक से रिलेटेड पहले से कोई वीडियोज बना रखे हैं तो आप उसको End Screen में लगा सकते हो। उससे फायदा क्या होगा कि बंदा जो है, आपके ऑडियंस जो है वो तो आपका video देखेगा ही, लेकिन उस video को भी देख लेगा। जब भी आप इस video को भी अगर आप लास्ट तक देखोगे तो आपको लास्ट में जो है End Screen देखने को मिलेगा, जहां पे मेरा कुछ वीडियोज लगाया होगा और वहां पे मेरे चैनल का लोगो होगा। तो यदि आपको मन होगा तो आप End Screen से दूसरे वीडियोज को भी देख सकते हो। और वहां पे मैं प्लेलिस्ट का भी देता हूं, यदि आपको प्लेलिस्ट पे जाना है तो प्लेलिस्ट पे भी जा सकते हो। तो हुआ ना एक बहुत बड़ा फायदा, video तो देख रहे हो कोई और, लेकिन चैनल पे जो है और भी वीडियोज मेरे डले हुए हैं तो उस वीडियोज को भी देख लोगे। तो यहाँ पे मेरा Subscriber भी गेन हो जाएगा, views भी हो जाएगा, वॉच टाइम भी कंप्लीट हो जाएगा। तो ये End Screen से सबसे बड़ी फायदा होता है। तो अभी आप जान लिए कि End Screen होता क्या है, End Screen से फायदा क्या होता है। अब देखते हैं कि End Screen को आप अपने वीडियोज में कैसे लगा सकते हो। इसके लिए सबसे पहले आपको चलना होगा मोबाइल फोन के स्क्रीन पर। तो चलिए चलते हैं। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम आगे अपने मोबाइल फोन के स्क्रीन पर, और यहाँ से मैं सबसे पहले क्रोम ब्राउजर को ओपन करता हूँ। यहाँ से क्रोम ब्राउजर को ओपन करने के बाद जो है आपको यहाँ पर जो है सर्च कर लेना है studio dot youtube dot com. आपको जो भी काम करना है यहाँ studio dot youtube dot com से ही करना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ से आपको सिंपली से आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है studio dot youtube dot com. यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको सर्च कर लेना है।
तो सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो डैशबोर्ड के नीचे कंटेंट लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको वीडियोज पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने आपके चैनल पे जो भी वीडियोज अपलोड है वो सारा यहाँ पे वीडियोज आ जाएगा। अब देखो आपको जो भी वीडियोज पे End Screen लगाना है ना, आपको उस वीडियो पे क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेंसिल का आइकन आ जाता है, तो आपको यहाँ पर पेंसिल के आइकन पर क्लिक कर देना है। अब देखो यहाँ पे आपको हर चीज यहाँ से एडिट कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो मैंने टाइटल जो लगाया है वो है, यहाँ से डिस्क्रिप्शन है, यहाँ से देख सकते हो प्लेलिस्ट है, और अगर नीचे जाएगा तो यहाँ पे शो मोर है, यहाँ से आप अपने टैग्स देख सकते हो। आपको यहाँ पे बहुत सारा चीज देखने को मिल जाता है। लेकिन अभी हम बात करने वाले हैं End Screen के बारे में। तो चलो End Screen देखने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे End Screen लिखा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हो End Screen लिखा हुआ है। आपको क्या करना है, पेंसिल के आइकन पर क्लिक कर देना है। अब देखो यहाँ पे पेंसिल के आइकन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पॉपअप आ जाएगा, आपका जो वीडियो है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब देखो यहाँ पे मैंने दो यहाँ पे लगा दिए हैं End Screen, पहला जो एक वीडियो है और यहाँ पे देख सकते हो एक मेरा Subscriber का लोगो है, यहाँ पे प्लेलिस्ट है और यहाँ पे Subscriber का लोगो है। अब देखो यहाँ पे मैं दोनों को डिलीट पहले कर देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ ताकि जो है आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अभी देख सकते हो मैंने यहाँ पर डिलीट कर दिया। अब जब भी आप End Screen पे खोलोगे, पहला पेज ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से यहाँ पे पहले क्या करना है, एलिमेंट पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको जो भी लगाना है, वीडियो लगाना है, प्लेलिस्ट लगाना है या फिर Subscriber लगाना है या फिर कोई और चैनल है ना, तो आप उसको भी यहाँ पर ऐड कर, ऐड कर सकते हो। ठीक है, यदि आपका कोई सेकंड चैनल है तो भी इसको ऐड कर सकते हो। यहाँ पे ऐड करने से फायदा होगा कि आपका जो ऑडियंस है वो सेकंड चैनल पे भी चला जाएगा, तो इससे ये बहुत बड़ी फायदा होगा End Screen से। तो चलो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर एक वीडियो को ऐड करके दिखाता हूँ। यहाँ पर देखो मैंने एक वीडियो डाल दिया। अब देखो यहाँ वीडियो पे क्लिक करो, यहाँ पे देख सकते हो मोस्ट रिसेंट अपलोड, आपने जो सबसे पहले जो सबसे अभी लेटेस्ट में अपलोड किया है वो वीडियो यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे सेकंड में है बेस्ट फॉर व्यूअर, जिस पे सबसे ज्यादा व्यू होगा वो यहाँ पे End Screen में आपको दिखेगा। लेकिन हमको ये सब कुछ नहीं चाहिए, हम अपने मन से अपने मन से अपने चैनल का वीडियो कोई एक वीडियो को सिलेक्ट करना चाहते हैं। तो चलिए तीसरा ऑप्शन पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपके चैनल पे जितने भी वीडियोज अपलोड है वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, जो भी वीडियो को अपलोड करना है, जो भी वीडियो को यहाँ पर जोड़ना है तो उसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर ले। चलिए मैं यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आ गया। अब क्या करना है, मुझे और भी यहाँ पे एलिमेंट ऐड करना है। तो अब क्या करना है, प्लस के आइकन पर क्लिक करो और यहाँ से प्लेलिस्ट में एक ऐड कर देता हूँ। तो मेरा प्लेलिस्ट एक ही है तो मैं इसको ऐड कर देता हूँ। अभी आप देख सकते हो, तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक प्लेलिस्ट भी ऐड कर दिया। अब मुझे एक Subscriber का भी चाहिए, तो फिर से प्लस के आइकन पर क्लिक करूंगा और यहाँ से Subscriber पर क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे देख सकते हो मेरा Subscriber आ गया। आप देख सकते हो इस तरीके से कुछ करने के बाद अब देखो यहाँ पे टाइम ड्यूरेशन है, ये सब 10 सेकंड का होता है। अगर आप कम करना चाहो तो यहाँ पे क्लिक करके आप इसको कम भी कर सकते हो। यहाँ पे फोन में नहीं हो रहा है, पीसी में आपको आसानी से हो जाएगा। यदि आपके पास पीसी है, लैपटॉप है, तो मैं वहाँ पे बता दूंगा कि आपको कैसे करना है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे जब ही इसको करके स्क्रॉल करोगे ना ऐसे, तो ये छोटा हो जाता है, इसका टाइम ड्यूरेशन कम हो जाता है, तो आप वहाँ से कर सकते हो। अभी आपको क्या करना है, यहाँ से सेव पर क्लिक कर देना है। अब देखो जब भी आप इसको वीडियो को क्लिक चलाओगे तो लास्ट में देखोगे कि यहाँ पे आपको End Screen देखने को मिलेगा। चलिए मैं आपको चलाकर भी दिखा देता हूँ कौन सा वीडियो है, मेड फॉर किड्स। यहाँ पे देखो सबसे पहले अब मैं जाता हूँ यूट्यूब में। तो अभी आप देख सकते हो हम यूट्यूब में आ गए। अब क्या करता हूँ, अपने चैनल का नाम सर्च कर लेता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ से चैनल का नाम सर्च कर लेता हूँ, अपना चैनल का नाम। तो मेरा चैनल का नाम है gopi jee, तो मैं यहाँ से सर्च कर लिया। सर्च करने के बाद मेरा चैनल जो है यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद मैं यहाँ पे वीडियोज पे क्लिक करेंगे और इसी वीडियोज पे जो है मैंने End Screen अभी अभी लगाया। चलिए इस वीडियो को क्लिक करते हैं। ग्यारह मिनट उनतीस सेकंड का है, लेकिन आप टेंशन मत ले, अब मैं इसको और भी ज़्यादा स्किप कर दूंगा, यहाँ पे सीधा लास्ट कर दूंगा ग्यारह मिनट पे। अभी देख सकते हो मैंने इसको लास्ट कर दिया, उनतीस सेकंड के बाद है, इसको दस सेकंड और स्किप कर देता हूँ। हाँ अभी आप देख सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो, दस सेकंड और पीछे कर देता हूँ। हाँ अभी आप देख सकते हो यहाँ पे जो भी यहाँ पे मैंने किया है, जो मैंने End Screen लगाया है, वो आपको यहाँ पे जो है देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे सारा चीज आ गया। अब देखो यहाँ पे क्लिक करोगे ना तो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये वीडियो प्ले हो जाएगा और यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो है आप प्लेलिस्ट में भी चले जाएंगे, प्लेलिस्ट का वीडियो यहाँ से प्ले हो जाएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद वीडियो क्लिक पर चले जाएंगे, वीडियो पर, और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप वीडियो देखने लगेंगे, ये वीडियो ऑन हो जाएगा। तो आपको जो है End Screen से ये फायदा है, ठीक है। तो गाइज कुछ इस तरीके से आप अपने चैनल पे, आप अपने वीडियो पे End Screen लगाकर आप वहां से views भी बढ़ा सकते हो, Subscriber भी गेन कर सकते हो, वॉच टाइम भी पूरा कर सकते हो। तो गाइज कैसा लगा आज का वीडियो? उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ में आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पर इसी तरह का इंटरेस्टिंग कंटेंट लेकर आता हूँ और यूट्यूब से रिलेटेड वीडियोज लेकर आता हूँ। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अभी के लिए बाय बाय।